पानी भी है सवेरे ज़्यादा ज़्यादा आधे घंटे सवेरे आएगा, आधे घंटे शाम को आएगा। और पानी इतना गंदा होता है कि वो पीने लायक तो छोड़ो, वो यूज़ करने लायक भी नहीं होता। सरकार के बदलने से स्थिति बिल्कुल भी नहीं बदली है। गवर्नमेंट का काम है सिर्फ गड्ढे कर देना, भरने हमें पड़ते हैं। कैमरे सिर्फ दिखाने के लिए लगे हैं।
कैमरे लगे दिखाने
ये जितने कैमरे लगे हैं ना, या तो आधे बंद है इसमें से, या तो आधों की रिकॉर्डिंग नहीं निकलती।
देखो एक उधर लगा हुआ है, बाकी यहाँ और आगे कहीं नहीं लगा हुआ।
नमस्कार, Saugandh TV देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सुमित। दिल्ली में बातें बहुत होती हैं, चाहे वो केंद्र सरकार हो, चाहे वो राज्य सरकार हो या चाहे एमसीडी हो। हर कोई बातें तो करता है कि हमने दिल्ली में फलाना कर दिया, दिल्ली देश की राजधानी है, पर दिल्ली की स्थिति क्या है? गर्मियों में दिल्ली का क्या हाल होता है? क्या पानी समय से आता है या गर्मियों के बाद जब बरसात आएगा तो मोहल्लों का क्या हाल होता है? हम यही जानने के लिए एक बार फिर से ग्राउंड पर मौजूद हैं और हम यहाँ पर एक मोहल्ले में मौजूद हैं, सदर बाजार में, जहाँ पर हम लोगों से बात करेंगे कि यहाँ पे पानी की सबसे पहले क्या स्थिति है। ऐसा गर्मी में जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है एक इंसान के लिए पानी होती है। पानी सबसे पहले कितनी देर आता है और कैसा आता है?
पानी भी है सवेरे ज़्यादा ज़्यादा आधे घंटे सवेरे आएगा, आधे घंटे शाम को आएगा। और पानी इतना गंदा होता है कि वो पीने लायक तो छोड़ो, वो यूज़ करने लायक भी नहीं होता। बाथरूम के लायक भी वो पानी नहीं होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इतना गंदा, मतलब मेयर बनने के बाद भी, आम आदमी पार्टी के आने के बाद भी कोई भी सुधार ऐसा देखने को खास नहीं मिला है। पानी बहुत गंदा आता है, पीने लायक तो बिल्कुल ही नहीं है। जो हो रहा है यहाँ के मतलब लोगों की स्थिति भी ख़राब है। उनके पास भले खाने को पैसे नहीं है, लेकिन वो पानी उनको खरीद के पीना पड़ता है, मिनरल वाटर, क्योंकि स्थिति है कि पानी सही नहीं है बिल्कुल भी।
खरीद के पीना पड़ता है।
अच्छा, गर्मी जब आती है तो सबसे मेन चीज़ तो चलिए पानी होता है, लेकिन गर्मी के बाद बरसात भी आती है, तो बरसात में यहाँ पर क्या?
बरसात में बरसात में सर नदी नाले जो भी है, नाला भर जाता है, नालों के साइडों में कूड़ा जमा होता है। जो कूड़ा साफ, खैर मेरे हिसाब से तीन चार साल से कूड़ा भी साफ नहीं हुआ है। जो नालों के किनारे पे कूड़ा है वो भी साफ नहीं हुआ।
कूड़ा वो भी साफ़ नहीं हुआ।
गलियों के अंदर जगह जगह पे पानी मिल जाएगा आपको देखने, कचरा मिल जाएगा देखने को, पानी भर जाता है, कोई देखने वाला नहीं है।
आप देख लीजिए यहाँ का हाल देख लीजिए।
अच्छा, एमसीडी की गाड़ी आती है?
हाँ, एमसीडी की गाड़ी टाइम से आती है।
एमसीडी की गाड़ी आती है।
का, कायदे से कचरा उठाकर जाती है या नहीं?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
हाँ, जाती जाती है, उस चीज़ के लिए कोई शिकायत नहीं है, गाड़ी आती है।
यहाँ पर जो झाड़ू वाला आता है वो भी बेचारा यहाँ पर जो झाड़ू मारता है जो, वो भी बिल्कुल टाइम पे से आता है। बिल्कुल बढ़िया है वो, बहुत बढ़िया लड़का है। बाकी क्या है कि यहाँ पर कूड़ा ज़्यादा कर देते हैं, कोई फेंक देता है। भाई ये है कि इनको समझ है नहीं कि कोई किसको कैसे, कोई पढ़ा लिखा है कोई वैसे है, तो वो कूड़ा कैसे फेंकना होता है वो इनको नॉलेज नहीं है।
अच्छा, दिसंबर में, पिछले साल दिसंबर में एमसीडी का चुनाव हुआ था, तो मैं यही पूछ रहा हूँ कि पहले की स्थिति बेहतर थी या अब की स्थिति जो है उससे बेहतर हो रही है या बेहतर करने की कोशिश की जा रही है?
सर ऐसी कोई बात नहीं है। अब देखो ना पहले भी ऐसी थी और अब भी ऐसी ही है।
सरकार के बदलने से स्थिति नहीं बदली है।
सर, सरकार बदलने से हुआ कि स्थिति तो नहीं बदली है,
सरकार के बदलने से स्थिति बिल्कुल भी नहीं बदली है। स्थिति पहले भी वैसी थी, अब भी वैसी है।
वैसी थी और आज भी ऐसी है।
जो भी सरकार आ रही है उसको मतलब नहीं है कहाँ कौन रह रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, कोई उसको लेना देना नहीं है। पहले भी ऐसे ही था।
अच्छा, अभी जो मेयर हैं शैली ओबरॉय जी, उन्होंने कहा था कि जब मानसून सेशन आएगा, मानसून यानी जब आएगा तो हम जो है दिल्ली में जितने भी गटर लाइन है, सीवर लाइन है, जो खुले हैं, जो टूटे हैं, वो साफ हो जाएगा।
हाँ हाँ, आ रहा है मानसून आ रहा है।
उस बात को लेकर आपको लगता है कोई एक्शन आपके मोहल्ले में या आसपास?
नहीं नहीं सर, हमारे मोहल्ले में कोई भी ऐसा एक्शन नहीं लिया है। मानसून हालांकि आ चुका है भारत के अंदर, पाँच जून को मानसून आ गया था और दिल्ली में भी आ गया मानसून, लेकिन ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है। बारिश होगी उसके बाद फिर वही नदी नाले सारे भर जाएंगे।
बारिश आने के बाद नदी नाले साफ नहीं होते, उससे पहले साफ किए जाते हैं ताकि बारिश में दिक्कतें ना हो।
उससे पहले साफ़ है, उससे पहले ही साफ़ हो जाए तो उसमें दिक्कत ही ना हो ऐसी को।
अब गटर भर ही जाएगा, वो गटर का पानी सारा बाहर ही आ जाएगा, तो फिर उसको साफ करके भी कोई क्या करेगा? तब तक तो
हाँ भाई साहब।
ये मैं कह रहा हूँ ये उसे पहले ही साफ़ कर दे तो वो नाला ऐसी दिक्कत ही ना हो, फिर पानी एकदम अपने आप साफ़ हो गया।
गंदगी फैलेगी।
जो नाले के कोने इतना कूड़ा पड़ा हुआ है उसे साफ़ करा दे। अब ये देख लो, आप ये देखिए आप ये देखिए ना कितना गंदा है, देखो आपको खुद ही पता चल जाएगा, यहाँ की स्थिति से पता चल जाएगा।
अच्छा नाला साफ हुआ है? वो नाला हम देख रहे हैं काफी बड़ा नाला है, सड़कें भी यहाँ देख रहे हैं, सड़क भी टूट।
रोड देखो, रोड देखो, आप देखो रोड, ये रोड कम से कम होगा मेरे अंदाजे से एक साल के करीब हो गया।
अच्छा कितने टाइम से रोड खराब? अच्छा मैं जब आ रहा था अंदर की तरफ तो एक आंटी जी हमें मिले, वो कह रहे थे कि जब रोड टूटता है ना तो आसपास के लोग ही कुछ पैसे इकट्ठा करके या कुछ सामान ला के डाल देते हैं, सच्चाई है?
यही हालत हालत ही यही है, हालत ही यही है।
ये बिल्कुल है,
गवर्नमेंट का काम है सिर्फ गड्ढे कर देना, भरने हमें पड़ते हैं।
भरने हमारे को पड़ते हैं।
हाँ, जैसे सरकार गलती करती है, छुपानी हम ही है, हम ही छुपाएंगे, सरकार नहीं छुपाएगी उस गलती को।
वो देखो वो बोल रहे हैं ना, देखो वो भी देख रहे हैं, वो भी सुनो आप उनकी भी।
यहाँ से वहाँ तक एक गड्ढा खुदा पड़ा था, इस गड्ढे को भरने में कम से कम साल डेढ़ साल गवर्नमेंट ने लगा दिया।
देखो पानी भर जाता है वहां पर, देखो कितना पानी देखो,
अब ये सारा ऐसा है और ऐसा ही रहेगा, चाहे साल बदल जाए चाहे सरकार बदल जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
आप देखो जितने कैमरे लगे हुए हैं, मैं यहाँ पे सर मेरा बचपन पूरा बीत गया यहाँ पे, मेरे को बाईस साल मेरी एज है, बीस
अच्छा आप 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 कब से रह रहे हैं यहाँ पे?
मेरी मेरी बत्तीस साल उम्र है, मैं यहीं पे जन्म लिया है और मेरी दादी भी यहीं पे एक्सपायर हुई, सत्तर अस्सी साल से हमारे को प्लॉट यहाँ पर हुआ था,
अठारह बीस साल हो गए मेरे को।
अच्छा जब से आप आप तो जन्म से या बचपन से स्थिति देखते आ रहे होंगे, पहले बेहतर थी या अब बेहतर, ये नहीं पूछूंगा, लेकिन पहले क्या था?
जन्म से यहीं पे, मैं यहीं पे ही है। नहीं पहले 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 बेहतर था, पहले यहाँ के लोग बाग समझते थे हर किसी को, बाकी अब वो स्थिति नहीं है, कूड़ा जहाँ मर्जी रोड पे फेंक देते हैं।
मतलब अगर लोग समझेंगे तभी ठीक होगी, सरकार के बदलने से।
सरकार के बदलने से
अच्छा एक एक बात और पूछूंगा, सुरक्षा जो सबसे बड़ी बात होती है सुरक्षा, तो सुरक्षा के लिए चले केंद्र के हाथ में पुलिस है और केजरीवाल कहते हैं कि मेरे हाथ में नहीं, पर उन्होंने एक एक्शन लिया था कि हम कैमरे लगवाएंगे, कैमरे लगे हैं?
ये कैमरे कैमरे लगे दिखाने के लिए कैमरे लगे हैं।
कैमरे सिर्फ दिखाने के लिए लगे हैं। अभी अगर आपका एक कैमरा कोई छीन के ले जाता है तो आपको इतने धक्के खाने पड़ेंगे, आपको सोचना पड़ेगा कि मेरा कैमरा लेके कौन गया। ये जितने कैमरे लगे हैं ना, या तो आधे बंद है इसमें से, या तो आधों की रिकॉर्डिंग नहीं निकलती।
देखो एक उधर लगा हुआ है, बाकी यहाँ और आगे कहीं नहीं लगा हुआ, बस ये कि एक ही कैमरा लगा हुआ है पूरा, बस उसके बाद यहाँ से आगे तक, फिर वो आगे वो आगे जाके और आगे लगा हुआ है, बस इतनी दूरी में और आगे कैमरा नहीं है। इतनी दूर से इतनी दूर का चेक हो जाएगा। यहाँ से देखिए वहां से लेके वहां तक देखो कितनी दूर का कैमरा कर लेगा सर्च, बस ये वो तो बड़ा थोड़ी दूर तक का ही सर्च करेगा, उससे आगे फिर उधर मोड़ पे है कैमरा।
अच्छा वुमेन सेफ्टी, महिला सुरक्षा की बात की जाती है, यहाँ पे शाम के समय क्या माहौल रहता है? राजधानी है, क्योंकि राजधानी है दिल्ली, सब।
नहीं नहीं सर, ऐसी ऐसी सर ऐसी कोई बात नहीं है यहाँ पर, ऐसा कोई कोई लड़की वड़की को ऐसे कोई कोई ऐसा काम नहीं करता, सारे मिल बांट के रहते हैं यहाँ पर, ऐसे काम यहाँ पर कोई नहीं करता।
हाँ
हमारे एरिया में बदतमीजी वाली बात नहीं है।
ये चीज़ की यहाँ पर कोई आई नहीं, यहाँ बड़ा बूढ़ा अपनी इज्जत करता है, सब पार्क में बैठते हैं, बहन बेटी सब यहाँ पर रहती है, बाकी कोई किसी के संग गलत ऐसे हिसाब से कोई नहीं करता।
खैर
अच्छा पुलिस कभी आती है कोई चीज देखने की यहाँ
नहीं नहीं हाँ जी आती है पुलिस यहाँ पर, राउंड मारती है पुलिस यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि
राउंड मारती है।
सुरक्षा को लेकर चौकन्ना?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, यहाँ पर चौकीदार भी लगे हुए हैं, पुलिस वाले भी आते हैं, सब आते हैं, यहाँ से निकल के जाते हैं बीट ऑफिस। और
चलिए मैं एक आखिरी सवाल ले लूँगा। सरकार चल रही है नौ साल से नरेंद्र मोदी की और आठ साल से केजरीवाल की, राज्य और केंद्र में है। मैं पूछूंगा केंद्र में अगले साल चुनाव भी होने हैं, क्या लगता है आप, अगर आपके लिए बेहतर सरकार कौन सी है? क्या तो आप बत्तीस साल एज है आपकी, तो आपने कांग्रेस की भी दस साल सरकार देखी होगी।
देखो जी सर, मैं तो यही बात बोलूँगा कि मोदी बेस्ट है, क्योंकि राज बढ़िया बढ़िया जो है मंत्री वो मोदी है। जो दिल्ली के लिए तो वो झाड़ू सही है, बाकी राज तो उसी के लिए सही है,
अच्छा हाँ भाई,
सर केंद्र में तो खैर ये मोदी की गवर्नमेंट होनी चाहिए, बाकी स्टेट के अंदर चलेगी, स्टेट के अंदर केजरीवाल की भी चलेगी और केजरीवाल जी ने भी वैसे ही काम किए हैं, मतलब आधे सही किए आधे गलत किए, वो उनको अपनी बात से मुँह करते हुए टाइम नहीं लगता।
क्योंकि वो बहुत बहुत बड़ा बोलबाला है उसका।
जो भी है। हाँ, कैमरे लगवाए, आधे कैमरे की रिकॉर्डिंग नहीं है, आधे की है तो वो फिर रिवर्स नहीं होती, आप उसको देख नहीं सकते। बाकी जो है सही है, चल रहा है। कॉपरेट, हम इंडिया ने हमें कॉपरेट करने की आदत पड़ चुकी है,
कोई स्थिति नहीं, एडजस्ट करने की, हर चीज में एडजस्ट।
एडजस्ट करने की आदत पड़ चुकी है और कोई बात नहीं है। विकास वही का वही है, जैसा चल रहा है वैसा चल रहा है।
हाँ, आप क्या मानते हैं कि जो चीज़ ये कह रहे थे वो सही है, कहीं कुछ नहीं बदला, साफ सफाई की स्थिति वही है?
बिल्कुल ठीक है। सब कुछ वही है सर, कुछ नहीं बदला यहाँ पे। जो था वैसी है सब यहाँ पे, और ना आगे जाके बदलेगा, हमें तो यही लगता है।
अच्छा, स्कूल तो होंगे आसपास में, सरकारी स्कूल, कैसी है स्कूल?
स्कूल तो ठीक है यहाँ के।
शिक्षक आते हैं, टीचर आते हैं, पढ़ाई होती है?
यस, टाइम टू टाइम शिक्षक आते हैं वहाँ पे, पढ़ाई वढ़ाई भी टाइम टू टाइम होती है। बच्चों का ख्याल भी अच्छे से रखा जाता है उन स्कूलों में। स्कूल के बारे में तो यही कहेंगे हम कि स्कूल तो बेटर है यहाँ के, ठीक ठाक है। प्राइवेट स्कूल से अच्छे स्कूल है सरकारी स्कूल यहाँ के।
चलिए, आप कुछ कह रही थी यहाँ पर, स्थिति बता रही,
ये कह रही हूँ यहाँ पे कितने बार बोला है यहाँ पे भाई ये भर दो, भरते नहीं है, सुनते ही नहीं है, अनसुनी कर देते हैं।
कंप्लेन डाली है आप, लेकिन सुना नहीं जा रहा।
हाँ। सुना नहीं।
अच्छा, आप महिला हैं, यहाँ पे सुरक्षा कैसी है? पुलिस की सुनवाई या कैमरा जो लगा है, जो कहा जाता है कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए लगा है, यहाँ पे कैसा है सुरक्षा? क्योंकि झुग्गियों में हम बहुत सारी अफवाहें सुनते हैं बाहर में।
वो तो खैर है ही।
तो यहाँ पर आपने लोगों की राय देखी कि सरकार बातें तो बहुत करती है लेकिन काम जमीन पर कुछ दिखता नहीं है, लोग ऐसा कह रहे हैं। देखते रहिए Saugandh TV, कैमरामैन रोहित के साथ मैं सुमित कुमार सिंह।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।